Capital smart city में आने वाले दिनों में जो ग्रैंड बैलेट होने जा रहा है उसमें Executive Block के कौन से मेम्बरान प्लॉट को शिफ्ट कर सकते हैं, एग्जीक्यूटिव वन के और एग्जीक्यूटिव टू के। मैंने प्रीवियस वीडियो जो बैलेटिंग के हवाले से बताई थी, जो आप आई बटन पर क्लिक करके वो देख सकते हैं वीडियो, उसमें मैंने एग्जीक्यूटिव वन का सिर्फ एक्सप्लेन किया था, एग्जीक्यूटिव टू के हवाले से मैं जिक्र करना भूल गया था। तो इस वीडियो को सिर्फ एग्जीक्यूटिव टू के लिए डेडिकेट करते हैं। एग्जीक्यूटिव टू के मेम्बरान जो होंगे उन मेम्बरान के लिए क्या पॉलिसी होगी। याद रहे कि Executive Block अगर आपकी फाइल के ऊपर एग्जीक्यूटिव वन का Balloted प्लॉट है, आपके ऊपर फाइल के ऊपर सिर्फ एग्जीक्यूटिव लिखा हुआ है, या सोसाइटी की तरफ से जो पॉलिसी दी गई थी एग्जीक्यूटिव टू के नाम से, उनमें से कोई फाइल आपके पास है, आपके पास एग्जीक्यूटिव के टाइटल के साथ कोई भी प्रॉपर्टी है, तो आप उसे capital smart city में उसे Executive West में शिफ्ट कर सकते हैं। अब ये Executive West की क्या अच्छी क्वालिफिकेशन हैं, क्या आपको फ़ायदा होगा आने वाले दिनों में, इस हवाले से इस डिटेल टॉपिक में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल कि एग्जीक्यूटिव में ब्लॉक के जो मेम्बरान हैं उनको Executive Block में शिफ्ट करने का फ़ायदा है या नहीं है। सबसे ज़्यादा अगर मैं बात करूं इस बैलेटिंग के बाद या इस सिलेक्शन के बाद जो भी सोसाइटी आने वाले दिनों में स्टार्ट करने जा रही है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट जिन प्लॉट्स को मिलेगा या जिन मेम्बरान को मिलेगा वो होंगे Executive Block के मेम्बरान। वो फ़ायदा क्यों मिलेगा इस वीडियो में डिटेल्स एक्सप्लेन करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल कि अगर आपके पास Executive District वन में प्लॉट है सेक्टर बी और सेक्टर सी में, बी ब्लॉक जो है वो तकरीबन अस्सी नाइन्टी परसेंट बल्कि हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी क्लियर्ड है, डेवलप हो चुका है, पोजेशनेबल है, और सी ब्लॉक जो है उसमें आपकी लैंड तो ब्राउन की जा चुकी है लेकिन उसको पोजेशनेबल अभी तक नहीं किया गया और डेवलपमेंट वहाँ पर मुकम्मल नहीं की। डी ब्लॉक से लेके एच ब्लॉक तक जितनी भी प्रॉपर्टीज़ आपकी बनती हैं उन तमाम प्रॉपर्टीज़ के पास ये ऑप्शन है। अगर आपके पास हंड्रेड परसेंट अमाउंट है तो हंड्रेड परसेंट अमाउंट क्लियर है आपकी ऑलरेडी प्लॉट की, तो आप अपने प्लॉट को दूसरे ब्लॉक में शिफ्ट कर सकते हैं, जिसका नाम है executive west block. Executive west जो ब्लॉक है इसकी लोकेशन डीएचए गंधारा सिटी की बाउंड्री पे है और मलिक असलम साहब ने रिसेंट इंटरव्यू में एक जिक्र किया था कि हम Executive Block वेस्ट को सबसे पहले पोजीशन ऑफर करेंगे क्योंकि हमारे सबसे ज़्यादा पुराने मेम्बरान जो हैं वो Executive Block वन के हैं, एग्जीक्यूटिव वन या General Block. ये जो अच्छा याद रहे General Block, executive one, executive two, ये सारे ब्लॉक एक ही हैं। मैंने बात की ना जैसे कि अगर आपकी फाइल के ऊपर एग्जीक्यूटिव नाम से कोई भी टाइटल है, कोई भी प्रॉपर्टी का टाइटल है, इस पर एग्जीक्यूटिव लिखा हुआ है, तो तमाम के तमाम मेम्बरान के लिए Executive West की वीडियो बनेगी। एग्जीक्यूटिव वन, एग्जीक्यूटिव टू को सेपरेट डेडिकेटेड पार्ट नहीं था, लेकिन मैंने ये वीडियो बनाना इसलिए इंपॉर्टेंट समझा कि उसमें कंफ्यूजन हो रही थी। आपके पास कोई भी प्रॉपर्टी है जो आपकी overseas block के अलावा है, वो Executive Block में फॉल करती है, उस प्रॉपर्टी के लिए बेनिफिट है कि आप उसे Executive West में शिफ्ट करते हैं। हंड्रेड परसेंट अगर आपकी अमाउंट क्लियर्ड है तो आपको उस प्लॉट के लिए सिलेक्शन की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, यानी नक्शे के ऊपर आप अपनी मर्जी से प्लॉट की लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। आप कॉर्नर प्लॉट चाहें, आप पार्क फेस प्लॉट चाहें, आप मेन रोड का प्लॉट चाहें, आप किसी भी तरह कैटेगरी प्लॉट प्रिक्योर करना चाहें तो आपके पास ये ऑप्शन है कि आप वो प्रॉपर्टी प्रिक्योर कर सकते हैं। जहाँ तक बात है पोजेशन की, पोजेशन की भी सोसाइटी की तरफ से यही पॉलिसी है कि उनको अगले छः से आठ माह के दौरान पोजेशन भी ऑफर किया जा चुकी किया जाना स्टार्ट कर दिया जाएगा। लेकिन ये इंपॉर्टेंट बात नहीं है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि एग्जीक्यूटिव वन और एग्जीक्यूटिव टू के डेवलपमेंट चार्जेस का डिफरेंस, यानी एग्जीक्यूटिव वन और एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव वन कह लें और Executive West कह लें, दो आप जो नए ब्लॉक्स बने हैं, एक जो आपका प्रीवियस मोटरवे के लेफ्ट साइड पे है और जो मोटरवे के राइट साइड पे आएगा। मेरी सोसाइटी से ये दरख्वास्त होगी कि जिन भी मेम्बरान के पास Executive West में कन्वर्जन के लिए सोसाइटी की फाइल्स आएँ, उन मेम्बरान के ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस जो हों वो एग्जीक्यूटिव वन वाले ही एप्लीकेबल किए जाएँ।
मोटरवे पर साइड पे जब राइट साइड पे प्रॉपर्टी डेवलप होगी तो जाहिर सी बात है सोसाइटी ने जैसे ओवरसीज़ वन के डेवलपमेंट चार्जेस लगाए थे एक लाख बीस हज़ार पर मरला, मैं पाँच मरला प्लॉट की बात कर रहा हूँ। जब आपके ओवरसीज सेंट्रल के डेवलपमेंट चार्जेस आए थे पाँच मरला के, वो तकरीबन एक लाख चालीस एक लाख पैंतालीस हज़ार पर मरला थे। एग्जेक्टिव वन के ब्लॉक के थे एक लाख चालीस एक लाख पैंतालीस हज़ार पर मरला, यानी कि पाँच मरला का प्लॉट आपका ओवरसीज ईस्ट में है तो आपके डेवलपमेंट चार्जेस हैं छः लाख रुपए, आपका Executive District वन में है तो सात लाख अड़तालीस हज़ार रुपये, और आपका ओवरसीज सेंट्रल में है तो प्लॉट के डेवलपमेंट चार्जेस थे अराउंड आठ लाख समथिंग के चार्जेस थे जो सोसाइटी ने मेम्बरान पे एप्लीकेबल किए थे। I think seven lakh fifty eight thousand के चार्जेस थे वहाँ पे। अब यही चार्जेस वहाँ पे एप्लीकेबल किए जाएँ क्योंकि मेम्बरान आपकी सबसे पहले जब capital smart city का आगाज़ हुआ था, capital smart city का कोई नहीं जानता था, तो सबसे पहले जो ब्लॉक में इन्वेस्टमेंट हुई थी उस ब्लॉक का नाम था General Block, जिसको बाद में नाम चेंज करके Executive Block कर दिया गया, जिसको बाद में नाम चेंज करके भी Executive West किया जा रहा है। तो जिन मेम्बरान को दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह से लेके दो हज़ार चौबीस तकरीबन ख़त्म होने वाला है, आठ सालों के दौरान अपनी इन्वेस्टमेंट पर से लॉस देखने को मिला है, तो उन पर डेवलपमेंट चार्जेस सबसे कम किए जाने चाहिए, ये मेरी सजेशन है। और मोस्ट प्रोबेबली सोसाइटी इस बात को मद्देनजर रखेगी भी, क्योंकि इन मेम्बरान के ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस लगाने की कोई सेंस नहीं बनती, क्योंकि उन्होंने तब सोसाइटी को पैसे पे किए थे जब डॉलर एक सौ बीस रुपये का था या सौ रुपये का था, आज डॉलर तीन सौ का हो गया। तो अगर आप लेट से डेवलपमेंट चार्जेस की मद में अगर आप पैसे ज़्यादा डिमांड करते हैं तो याद रहे कि उन लोगों ने प्रीवियसली जो पैसे पे किए हैं उनके प्रॉपर्टी ऑलरेडी पैसे हाफ या वन थर्ड हो चुके हैं। किसी बंदे ने लेट से कोई बंदा यूएसए में रहता है, उसने प्रॉपर्टी बाय की Executive District वन में, और property for that matter let से जो उस दौर में थी दस हज़ार डॉलर की, आज वही प्रॉपर्टी अगर वो बेचते हैं तो तीन हज़ार डॉलर की बिकती है, क्योंकि रुपी डिवैल्यू हो चुका है। तो मेरे ख्याल में डेवलपमेंट चार्जेस की मद में Executive Block के मेम्बरान सबसे ज़्यादा मुस्तहक हैं, सबसे ज़्यादा डिजर्विंग हैं कि उनके डेवलपमेंट चार्जेस ना सिर्फ कम रखे जाने चाहिए बल्कि उनके डेवलपमेंट चार्जेस की उनको टाइम लाइन भी ज़्यादा दी जानी चाहिए कि आप डेढ़ साल या दो साल की इंस्टॉलमेंट उसको पे कर दें। मेरी सजेशन है, बाकी सोसाइटीज़ पे क्या अमल करती है आने वाले दिनों में ये वक्त बताएगा। तो ये ओवरऑल Executive West के मेम्बरान के लिए थी कि अगर आपके पास पुरानी फाइल है General Block की, एग्जीक्यूटिव वन की, एग्जीक्यूटिव टू की या कोई भी ब्लॉक जिसके ऊपर एग्जीक्यूटिव मेंशनड है, आप उसे Executive Block वेस्ट में शिफ्ट कर सकते हैं, सब्जेक्ट टू कि आपके प्लॉट की हंड्रेड परसेंट अमाउंट क्लियर हो तो आपको पहली स्लैब में सिलेक्शन मिलेगी। अगर आपकी एटी परसेंट से एटी वन परसेंट से लेकर नाइन्टी नाइन परसेंट के दरमियान है तो सेकंड स्लैब में सिलेक्शन ऑफर होगी। अगर आपकी सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी वन परसेंट से लेकर आपकी सेवेंटी नाइन परसेंट तक है तो थर्ड स्लैब में सिलेक्शन ऑफर होगी। अगर आपका पैंतीस परसेंट तक पेड है तो आपको बैलेटिंग में आना पड़ेगा, पैंतीस से पचास परसेंट तक। उससे ऊपर जितने आपके प्लॉट्स होंगे वो आपके सिलेक्शन में अहल, सिलेक्शन में अहल होंगे, तो आपके लिए पॉलिसी बहुत कारामद होगी। तो मैं डेफिनेटली अर्ज करूंगा, सजेस्ट करूंगा उन मेम्बरान को जिनके पास Executive Block के प्लॉट्स हों, वो लोकेशन सिलेक्शन की तरफ जाएं, बैलेटिंग की तरफ ना जाएं, क्योंकि बैलेटिंग में आपको सिर्फ वही प्लॉट्स मिलेंगे जो सब लोग छोड़ जाएंगे, जो लेफ्ट ओवर प्लॉट होगा, जो बचा कुचा माल होगा वो आपको मिलेगा। तो उस चीज़ को आप मद्देनजर रखिएगा प्लॉट के सिलेक्शन के वक्त। So viewers, this was it from today. अगर आप capital smart city या लाहौर smart city में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो, देखिए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो देखने के लिए खुदा हाफिज़।